अबसुखंब धन्यवाद ऐसा भी नंदन से तो मेरे पाथ जो सोच के है थे वो भूलिया क्या कहना है प्रयास करता हूँ जो निकलेगा दिल से निकल जाएगा मंच पर पीटा सीन जस्टिस संजेक रोल जज सुप्रीम कोर्ट अफ इंडिया प्रेज़डेंट सेक्रेटरी बिया स्टेट सिविल कोर्ट से मेरे ब्रदर जज़ेस पतना आई कोर्ट के रिजिस्ट्री सिविल कोर्ट के एंप्लोईज और जो भी यहां मौजूद है स्टाफ सिविल कोर्ट के रिजिस्ट्री आई कोर्ट के बियार जुडिश्री के ऑफिसेज सबसे पहले तो यह बता दे कि इस प्रोग्राम को होना था जो हो गया नहीं तो ऐसे इसी अटकले आ रही थी लग रहता होगा नहीं होगा पॉस्पोन होगा कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा लेकिन होना था सो हो गया मैं आपको यह धन्यवाद नहीं कहूँगा कि आपने मुझे बुलाया चुक्के मैं अपने परिवार में आ रहा हूँ इसलिए मुझे धन्यवाद करने के अविशक्ता नहीं है लेकिन हाँ आपने इतने बड़े स्केल से इतने होसले के साथ यह जो और्गनाईज किया है यह देख के मन उसाइथ होता है और यह भी बहुत अच्छा लगता है कि आप में एक्स्ता है आज कल हर जगा जो मूल चीज की कमी है वो एक्ता हर कोई अपना राग लापता है अलग भाशा बोलता है कोई जुटता नहीं होती है हर कोई बस अपने ही अजंडा पर लगा रहता है एक प्लेटफॉर्म पे एक अजंडा करके एक कोर मूल सिधानतों को सामने रखके आगे बढ़ना इतने बड़े और्गनाइजेशन में आसान नहीं है तो मैं आपनों का अभिनंदन करता हूँ कि आप आज की दिन भी एक जूठ है और उससे आगे बढ़के मैं बोलना चाहता हूँ एक जूठी नहीं आप डिस्प्लिंड हैं आप अपने सीमा में रह के अपनी बाते करते हैं सही और सच्चे और जिन्विन डिमांड्स भी अगर गलत तरीके से पेश किया जाए या उनकी मांग की जाए तो वो डिमांड्स पीछे चरह जाता है आपका गलत कॉंडक्ट सामने आ जाता है और एक कॉज, सही कॉज भी का अंध हो सकता है ये हमेशा ध्यान रखें के जो कॉज आप ले रहे हैं उसके किस तरह आप आगे बहाते हैं उस तक पहुँचने के लिए उसको सफल कराने के लिए किस मार्क का प्रयोग करते हैं ये भी जरूरी है आपका सही तरीके से आगे बढ़ना आपके साथ लोगों को जोड़ेगा जिनकी आपने उपेक्षा भी नहीं की ये मैं अनुभव से नहीं अपने अनुभव से बोल रहा हूँ ये कोई मैं कोई एब्स्ट्रैक्ट कोई थोरी नहीं दे रहा हूँ ये मैंने देखा है अनुभव किया है और इसको मैं मानता भी हूँ आपकी डिमांड्स है सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आपका डिमांड एक सामूहीक ओवरॉल परस्पेक्टिव में होना चाहिए चुकिए आप एक वर्ग है एक ओवरॉल विवस्था में स्ट्रीन कहिए उसे यूनियन कहिए उसे एंटाइर समाज कहिए उसके आप एक हिस्से है तो आपका जो डिमांड होना चाहिए वो एक बैलस उसमें आना चाहिए और वर्गों से आप ये नहीं कह सकते हैं कि आपको preferential treatment दिया जाए और सारे वर्गों से अलग इसके लिए सबसे पहले आपको अपने जो डिमांड्स डिमांड्स भी क्या कहूँगा मैं मैं आज से एक term यूज करूँगा आगे मैं आपके जायज हक देने चाहिए ये डिमांड नहीं है डिमांड यहां आप बोलते हैं लगता है एक confrontation है आपस में लाई है मेरी ये मांगे है पूरा करिये नहीं एक slogan का हमारी मांगे पूरी हो चाहे जो मजबूरी हो तो वो confrontation आजाता है फिर एक जायज जो आपका हक है वो आपको मिले और हमको नहीं लगता है कि किसी भी quarter से आपके इस जायज हक को नहीं देने का प्रयास होगा या कोई अर्चन उसमें आएगी शर्त यहीं है कि आपकी जो जायज मांगे है हक है आपको decide करना होगा कि आज के सिथी में एक या दो ये हमारी priority है आप एक साथ दस चीजों को लेके चलेंगे तो एक भी नहीं मिलेगा मैं आपके संग के नेताओं से जिनसे मैं संपर्क में हूँ कई महिनों से इसके पहले जब मैं यहां था मैं हमेशा यह कहता था कि पहले आप अपनी समस्याएं देखें उसे फिर priority राइस करें कि किसे किसका सान सबसे उपर है किसको देना या किसको मिलना बहुत ही अनिवार है और जिसके बिना एक सच में जन्मिन बादा है आपके काम करने में इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप जो काम कर रहे हैं बिना इसके न्याय प्रनाली चल ही नहीं सकती जजेस का रोल आपके सामने secondary है चुके जजों तक केस या फाइल आने के पहले वो बिना आपके माज़म से आही नहीं सकता है और ये माज़म जो है जो रियल में जुडिशरी को पब्लिक से जोड़ता है ये बीच के सूत्र आप ही हैं नहीं रहने से ये सारी वेस्ता उसी नीचे लेवल पर ही ठप हो जाएगी अब यहां आपको सोचना है कि आप जो इतने important position पर हैं इस position को bargaining tool जैसा use न करें ये न करें कि भाई देखे हम ये नहीं करेंगे मैं आपको इस पनाली को रोग दूगा non cooperation, work to rule उससे क्या होता है आप अपने लिए तो दुश्मनी create करते ही हैं पब्लिक के नगर में भी आपकी छवी नीचे हो जाती है इसलिए कहीं पब्लिक में डिसकेशन अगर होता है कि भाई civil court employees के ये डिमांड है पब्लिक में एक रोश होता है एक reaction होता है वो सीधे तुलना करती है कि देखे आपका रवया कैसा रहता है हम जाते हैं हमको non cooperation रहता है ठीक से बात नहीं करते हैं तो आप एक अंजाने में एक अपने खिलाफ एक force तयार कर रहे है टोटल अंजाने में हलका सब एगर आप ध्यान दीजे कि अगर आपकी छवी पब्लिक में अच्छी रहेगी तो आपके demands में बल मिलेगा because उसका पब्लिक का approval रहेगा ultimately government क्या है public के will का reflection है हमारे डिमोकरिसी है it is the will of the people तो अगर people में आपकी छवी अच्छी रहेगी government को भी एशास रहता है कि public में क्या feeling है आज के दिन में देखिये बहुत कुछ जो friction जो हम प्रेस में पढ़ते हैं देखते हैं दोनों institution के विंग में क्यूं है ये advantage मिलना है उन forces को जो जानना है कि आपकी छवी चुके public में उतनी अच्छी नहीं है इसलिए आपको आपका हक भी नहीं देंगे तो बहुत जादे उनके लिए वो कोई importance नहीं रखता है और अगर किसी चीज का कोई importance नहीं रहता है तो कितनी ही जनुरिन हो वो इंसानी फित्रत है सुभाव है कि उसे नहीं मिलता है हर चीज के लिए हमेशा common पार्लेंस में हम जानते हैं कि आपको अपनी बात रखने के लिए forcefully रखने के लिए एक ऐसे मंच की उपर आना पड़ेगा जहां आप खुले mind से विचारों का आदान प्यदान करें इस conference के लिए भी शुरू से हमारी प्यास थी प्यास रहा आप लोग दो भी काफी कोशिश की कि सारे पक्षकार state government पतना हाई court आप लोग रहेंगे सब एक मंच पर इकठा होंगे और इस मंधन में से कुछ तकुछ तो अमरित निकले ही गा कुछ बात आगे बढ़ेंगे पर जो नहीं हुआ उसके लिए नहीं रोना जो हो गया इतना ही काफी है बट इसका असर जो मेरे मैंने कलपना की थी तो कि मैंने हमेशा यही चाहा है और मेरी यह प्रास रही हर जगा मैं बहुत जादे फॉर्मैलिटी में बिलियू नहीं करता हूँ फॉर्मल फॉंक्शन पैट के पड़ा सा कॉन्फरेंस जब तक के उसका कोई ठोस मकसद नहीं हो और जब तक कि उसमें से कुछ ठोस निकलने की उमीद नहीं हो आप पाए हमको सुनेंगे मैं भी अचछी अचछे बाते करूँगा एक खाण्फरेंस कतम हो जाएगा आगे क्या यहांसे कोई बात तो निकलेगी नहीं विचार विमर्च होगा एक विचार मैं बोलूंगा कुछ विचार और लोग यहांसे आके बोलेंगे उन विचार समुचने के बात रहे जाएगा academic discussion हो जाएगा सेमिनार हो जाएगा बात कतम हो गई मकसद तो है कैसे आपके जुड़ genuine मसले हैं problems हैं उनका समधान हो और इसके लिए जब एक बात सामने आती है तो एक बात से जुड़ी बाते बहुत सारी निकल जाती है हमारे यहां क्यूं कहा जाता है कि रे टेपिजम बहुत है क्या मतलब है एक बात निकली वो एक साइड ने दूसरे साइड को चिठ्ठी से भेजी अब उस पे से कोई उसके counter view है वो चिठ्ठी से आएगा फिर जाएगा तो यह अंत कभी इसका होईगा नहीं आप देख रहे हैं अभी जैसे आपका amendment की बात हो रही है कितने बार वारतला कोई हमने भी जब हम थे हमारे मुक्ष नायद दीश जी उस समय जसे संद्धे करों जो यहां अभी मौजूद हैं हमारे बात होगा लेकिन फिर जाने के बाद वहां से चिठ्धी कुछ ऐसी आती थी जिसे लगता था कि वो सारे प्रयास विफल हो रहे है थोड़ा सा समय का भी अभाव रहा और जो चीज जिस समय लिखी है वही समय उसका है होना है हम लोग उसको लॉजिकल एन तक फॉलो नहीं कर सके मुझे पता नहीं है कि वो कितना भरागे बढ़ा काफी हद तक चीजें बैट के क्लियर हो चुकी थी जाके एक फॉर्मल डिसकेशन करना था गवर्मेंट लेविल पे और उसे फिर इंप्लिमेंट करना था लेकिन मुझे पता चला कि बाद में फिर कुछ क्वरी हो गई है फिर कुछ अब्यक्शन हो गए है यह क्या नेचर के है हमें पता नहीं है लेकिन जो भी हो चुके आपके यह सारे जो समस्याएं है उसमें से मेजॉरिटी इसी समस्याएं है जिनको कोई नकाम नहीं सकता है यह कह सकता है भाई कि अभी मेरे पास साधन नहीं है कुछ समय लगेगा इंतदार करिए यह सोच सकता है आदमी बान सकता है लेकिन उनके पास यह कहने को नहीं है कि यह मांगे मांगें तो नहीं आपके जो जिससे आप वन्चित हैं वो आपको डियू नहीं है तो इसमें तो आपको ये confidence रखना चाहिए कि आप सही पर है समय की बात है दूसरे साइट को convince करना है और हमेशा एक बात याद रखे कि आप अपने समस्या को समझते हैं समस्या है आपके लिए सबसे बड़ी समस्या है लिकिन जिस पक्ष को इस समस्या से डील करना है चाहे वो हाइकोट हो चाहे गवर्मेंट हो उसकी भी मजबूरी आपको ध्यान में रखना होगा क्योंकि आप भी नागरिक हैं इस स्टेट के हाइकोट के सामने समस्या है बड़ी है वाइडर विजन है उनके सामने बहुत सारी इश्यूज है एक डिसिशन हाइकोट लेता है उसके रैमिफिकेशन बहुत होते हैं एक प्रणाली पे होगा उसको आपको अप्रिशेट करना है और हाइडर को आपको मान के चलना होगा कि आपके हित में काम करेगा ये एक कॉन्स आपको रखना है आपने हाइडर ले고 tweeting मैं चुक्किए हाइड़ का पार्ट रह चुका हूँ और अभी भी इस प्रनाली से जुडावा हूँ मैं साइकोट के तरफ से और जनर्ल जुडिशिरी के तरफ से आपको इतना वर बोड़ सकता हूँ कि आपके एंटी कोई नहीं है हर कोई पॉजिटिव है लेकिन अगर कहीं कुछ देर होती है चूक होती है इसका मतलब है कि कहीं कुछ समस्या में कुछ पीच लग गया है गारी कहीं अटक गई है उसका समादान होना अनिवार है और समादान है भी उसके लिए समय चाहिए बैट के अच्छे वातवरन में डिसकुशन होनी चाहिए अभी कुछ महीनों में ये अध्धन करने का मौका मिला एक गंभीरता से कि क्यूं ये समस्या आज के दिन हो गई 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 जो पहले एक चीज थी 1222 में बदल गया उसका कारण कंफ्यूजन है बट ये कंफ्यूजन हुआ क्यों सबसे बड़या कारण कंफ्यूजन का है कि हर साइड ने समझा कि ये रूटीन चीज है नॉर्मल चीज है ये तो होई जाएगा कभी किसे ने सोचा नहीं कि इसमें क्या आपके खिलाफ जा सकता है ये क्या कंफ्यूजन हो सकता है ताके पहले ही ड्राफ्ट में ये सब सुधार करके तोटी को हटा के ये गारी आगे बढ़ती लोगों में समझा हमने भैज दिया ये रूटीन मैटर है कोई अब्यक्शन लगेगा नहीं और आपको सरकार के तरफ से एक पॉजिटिव रिस्पॉंस आ जाएगा ये एक थोड़ी सी मैं कहूंगा ओवर कॉंफिडेंस था हम लोगों में चुकि हम लोग समझते हैं कि भाई अगर कॉज जेन्विन है आप ठीक बोल रहे हैं तो क्यूं नहीं होगा ठीक तो है लेकिन उसे करने का माद्यम होना चाहिए ना उसके करने की एक प्रणाली होनी चाहिए उसको लोग पे अधारित होनी चाहिए अब कोई रूल बनेगा रेगुलेशन बनेगा उसमें तो लोग को जिस्टिफाई करना होगा ना वो तो आपको देना होगा जिस्टिफिकेशन उसका बैलन्स करना होगा तो केवल आपका कौज सही है ये सफिशन्ट नहीं है कि कोई चीज आपके पक्ष में कोई आदेश हो जाए कोई लोग बन जाए जब तक कि उसका लीगल जिस्टिफिकेशन सामने नहीं रहे चाहे हाई कोट के चाहे सरकार के और वो रीजन्स आपके उस रूल्स में रेगुलेशन्स में नहीं दर्शाए जाए वहाँ पे हम लोगों ने दो महीने में तीन मीटिंग्स की थी अभी तो पुराने वाली कोई रेष्टा वाले रेष्टा नहीं रेष्टा जाने से है लेकिन अगर बढ़ाज आप हैं हम लोगों ने तीन मीटिंग्स की थी लोसेट्री, सेनेसेट्री के लेवल पे तीन मीटिंस की थी दो महीने के अंदर में और बहुत सारा लगा कि ये मामला सलट जाएगा लेकिन फिर भी कन्फूजन दूर नहीं हुआ उसमें एक भूल मैं अब हाइंड सैट जो कहते हैं ना पीछे पलट के देखने में लगता है कि अगर हम लोग थोड़ा जादे परस्टल इंटरेस्ट ले लिए होते हैं खासके मैं अपने बारे में बोलता हूँ तो हो सकता है कि छोटी बोटी चीज़ ने उस वक्त खतम हो जाती लेकिन हमें पता चला कि सारी बाते हो गई हैं सारे confusion remove हो गए है और अब government के तरफ से वो amendment आकर के पास हो जाएगा इस impression में हम लोग भी थोड़ा सा relax हो गए कि अब बहुत जादे इसमें मेहनत नहीं करनी है चुके in principle ये decide हो चुका है बड़ भागे पूर्ट वर्ष ऐसा नहीं हुआ और कुछ न कुछ समस्या है अभी भी है जो आपको आपके genuine demands को हासिल करने से रोके रखे भी है इसे कैसे आगे बहाना है ये एक विशे है और ये विशे आसान भी है और कठिन भी है आसान इसलिए है चुके आपका cause genuine है चेट्टी कमिशन रिपोर्ट है अगल बगल और सारे राज्यों में जो सिती है हमारे यहाँ civil court और high court के staff को strictly government से compare नहीं किया जा सकता है चुके हमारे staff की duty अलग है responsibility अलग है उनके खाम करने का style अलग है तो government का जो objection रहता है कि हमारे employees तो पहले उने तो यह समझाना होगा कि यह तुन्ना करने की का पात्री नहीं है यह तुन्ना के लायक ही नहीं है दोनों अपने अपने जगा अपना काम करते हैं अब तो court ख़दम होने के बाद शुरू होता है judgment लिखाना correction करना sign करना अगले दिन का case पाना नए-ने decisions के अपने उनका अव्यत कराना और जैसे जैसे judge senior बनता है administrative work तो यह जो hidden factor है जो judges में है वो आप में भी है वो लोग नहीं समझते है कि आपको आपका time तो judge से भी आगे है judge के आने से पहले आपको आना पड़ता है judge के जाने के बाद जाना पड़ता है judge के सारे चीज़ आपको करने पड़ता है तो यह hidden factor है जो जिससे वो अव्गत नहीं है वो जानते ही नहीं है कि ऐसे भी काम होता है और ऐसा काम आज के दिन में लोग करता है चुक्कि हर कोई अपने से तुन्ना करता है, कर्मेंट साइब में आप देख ले, फिक्स टाइमिंग्स है आज ची के नहीं होगा, कल होगा यहाँ आज और्डर है तो आज निकलना है आज टाइप होना है, आज नेट पर जाना है आज डेट पढ़ना है यह लोग समझते नहीं है इसलिए लगता है कि आपका काम बहुत आसान है और डिमांड सब्के जादे आपके हैं सबसे डिफिकल्ट थोड़ा लाइटर वे में बोलना हूँ वह आपके अपने पियूस के नखरे भी आपको जलने पड़ते हैं तो यह तो एक अलग इसके लिए तो कुछ और भोनस वारा देना चाहिए हाट चीप अलावी से जो कहिए तो खेर यह यह सब डिमाने मत रख को समझाना होगा सरकार के तरफ जो लोग है उनको भी समझाना होगा तो कि अच्छे अच्छे ऑफिसर्स में भी यह यह ग्यान कहिए या यह समझ नहीं है कि आप जो करते हैं वो उसका क्या नेचर है आपकी परसनल लाइफ, फैमिली लाइफ, सब कुछ रोटेट करती है को परसनल लाइफ, जो अपने को समय करते हैं उसके लिए आपको कॉम्पेंसेशन होना चाहिए जिस टैप का आप काम करते हैं उसका आपको मौद़ा मिलना चाहिए यह आपका अधिकार है जिसे कोई डिनाई नहीं कर सकता है यह बात तुम्हों आगे बढ़ाएंगें कुछ अब जो आपने एक सेमिना रखा है जिस चीज़ पर उसकी उपर सबसे पहले कर से मैंने आपको कहा कि आप ऐसे माध्यम हैं हम लोग बराबर जुदिश्री में कहते हैं कि हमारे जो सिविल कोर्स हैं यह पहला माध्यम है सब्सक्राइब जुदिश्री में करना जो भी करना हो तो एक्च्वल में जुदिश्री का रियल इंटरेक्टिव फेस आप है इसके लिए मैं केवल यही कहूं अपने जुदिश्री आफसे से या है नहीं बट हमारे रिष्टार जनलिस हैं यह हमारी फिलिंस कनवेग करेंगा हूं हमेशा बोलता हूं के आपको अपने स्टाफ को रिस्पेक्ट देना होगा रिस्पेक्ट देने से दो काम होते ही है आप जितना रिस्पेक्ट दूसरों को देंगे उतना ही रिस्पेक्ट आपको मिलेगा एक इंगली शिकाहवत है न रिस्पेक्ट has to be commanded it cannot be demanded और इसका एक और फाइदा है जो ब respect देंगे तो हर staff अगिर्खर वो भी इंसान है वो आपके साथ cooperate करेगा ज्यादा cooperate करेगा और खुशी से cooperate करेगा सुआपका काम आसान हो जाएगा अगर आपके staff जो attached है वो इमानदारी से devoted होकर के पूरे मन से काम करें काम तो अपका टफ है, कोई वर्किंग आवज नहीं है, वीकेंड दिखूल जाते हैं, लोग अदालत आजाते हैं, कोई चीज पढ़ावा है, कोई पेंडिंग वर्क है, फाईल्स खोजने हैं, रेकॉर्ड रूम भरना है, अन डेटेट को डेटेट करना है, तो जो छुट्टी है वहाँ भी काम करना है आपको और मेरे लिए मैं अपने अनुर्ण से बोल रहा हूँ सुप्रीम कोट में भी बहुत सारी चीजे होती जो मैं अपने कोट मास्टर से पुछता हूँ कि यह हम कर सकते हैं कि नहीं इसमें बताईए क्या है वही हाल आप लोग का भी है बिना आपके तो जज़ लोग आगे बही नहीं सकेंगे अगर आप नहीं बताएं कि सर इसमें क्या करना है तो आप तो डिरेक्ट नैप नाली में दोनों साइट से पब्लिक साइड हो चाए जुडिशल साइड हो सारे काम जज़ साइब के फाइल मैनेजमेंट कोर्ट ठीक रखना सारा चीज आप फिक उपर होता है और डाबर रेता है मैं एक चीज़ और हमेशा बोलता हूँ जब मेरे जुरिश्चल आफिसर्स मेरे सामने होते हैं आप से मैं शेयर कर रहा हूँ जो को पहली बार इतने बड़े और बिहार लेवल से आप लोग तमाम से आएब हैं मैं हमेशा ये कहता हूँ के जो आदमी पावर में रहता है उसकी ड्यूटी रहती है कि वो अपने सबोर्डिनेट्स के प्रती अनुकमपा रखे मैं कहता हूँ के एक हलका सा मिस्टेक के लिए कोई कड़ी सदा नहीं देनी चाहिए बहुत सारी चीजें तो नजर अंदाज कर जानी चाहिए मैं बहुत सी स्टिक डिसिप्रिनेरियन हूँ लेकिन डिस्पिन का मतलब नहीं होता है कि आदमी क्रूल हो इन्हूमन बन जाए इंसानी समस्याओं को समझना पड़ेगा और मैं आपको बोलना हूँ चुकि आप लोग भी जिस लेवल में है असिस्टेंस के आपके अंडर में बहुत सारे ग्रिड़ी लोग होंगे पियंस होंगे उनकी भी समस्याओं आपको समझना ही पड़ेगी उनसे कैसे काम लेना क्या करना जन्विन डिफिकल्टीज क्या है उनकी आप जब तक कि एक टीम वर्क नहीं बनाएंगे आप सही से अपना काम नहीं कर सकते हैं और इस सिस्टम में एक grade 4 employee से लेकर के judge तक जब तक कि वो सब एक mental level पे नहीं हो और एक congenial atmosphere नहीं हो आप result नहीं दे सकते हैं चुकि ये सिस्टम बहुत थी difficult हो रहा है day by day because of sheer pendency इतने numbers हैं इतने cases हैं इतना हाहकारी है हर जगा हर corner से pressure बढ़ते ही जाएंगे इसलिए अगर आपस में आप इदम smooth equation नहीं रखिएगा तो हर दिन आपको दिक्कत होगी हर stage पे दिक्कत होगी और जैसे judiciary और judicial officers आपके बिना काम नहीं कर सकते हैं आप भी बिना court के काम नहीं कर सकते हैं तो आपको भी एक शोर करना हुआ कि आप discipline में रहें कोई employee है, बहुत अच्छा है discipline है, वो एक बात अपने जिला जैज के काम में बोल देगा ना वो एक normal policy हो जाएगी पूरा जिला के लिए तो एक आदमी के एक अच्छे विभार एक पूरा cause को ensure कर सकती है कि उसका कार्यमन हो जाए और एक गलत कदम sufficient है कि आपके और आपके पीओ की बीच में धरार कर दे जिसका असर सारे आपके भाई बेनों पर पड़े तो ये आपको बहुत जान रखना होगा कि आपका हर एक step हर एक dealing आपस में आपके पीओ के प्रती ऐसा नहीं हो जिसका larger implication आप पर तो होई जाएगा एक धारना बन जाएगी इक ही बाई देखिए यह तो कुछ करते ने खाली बदमाशी करते यह करते हैं और एक बर धारना बन जाना बहुत दिक्कत होता है इंसान-इंसान है दिमाग से निकालना अच्छी छवी रहेगी हर कोई आपका मदद करेगा यहाँ आपके सारे हाई कोट जजेज यहाँ पे हैं आपकी बात आपके सेक्रेटरी साहब में रखा संचिंप में बहुत अच्छी बाते रख दी में इस्यूज को हाइलाइट कर दिया हमेरे पूरी उमीद है कि आपके हाई कोट जज साहब लोग यहाँ पे हैं आपका कौज लेंगे जब इनके सामने आएगा और ऐसे भी हमको लगता है हर एक जज कोई ना कोई डिस्टिट के इस्पेक्टिंग जज रहते हैं आप उनके सामने जब आते हैं मुझे तो पता है मैं जानता हूँ हमेशा का ट्रडिशन बे रहा है कि हमेशा सिवल कोट के एंप्लोईज से मिल करके उनके समझ्चाओं के डिस्कुशन होता है जब भी कोई इस्पेक्टिंग जाता है अपने जिला में वो अपरिचुनिटी लिजिए समझाईए आपको एक माहौल क्रियेट करना होगा कि जहां हाई कोट खुझ समझे कि हाँ देखिए यह ऐसी चीज़ है जो हम यह हम अरे उपर एक जिम्मेदारी है कि मैं अपने एंप्लोईज को दूँ फिर आपको बहुत जाद भी उसके पीशे नहीं करना होगा ऐसा एक माहौल बनाईए और माहौल बनेगा वो हम बता रहे हाई कोट में कैसे होता है अभी सुप्रीम कोट का भी वही है आपस में बाते होती है जजज़ज में बहुत खुल के बाते होती है लोग डिसकस करते है कि बहुत देखे मैं यहां गया था वहाई यह समस्चा है फला है उसी में से कुछ समस्चा है आती उभर के कि बहुत कॉमन आ रही है उस पर हाई कोट सुप मोटो एक्शन लेता है ध्यान देता है तो आप अगर सही तरीके से अपनी बाते रखेंगे करने पड़ेगी समय की बात है कब होता है वो मैं रिक्वेश्ट करना हूँ इस मंज से अपने ब्रदर जजेश को कि ये भी सुनके दे विल भी मोर्स सेंसिटाइज हना कि जानकारी होगी इनको भी आपको बताए होंगे और मुझे उमीद है कि आप लोग इनको अवगत कराते हैं जो भी आपके समस्चाह है रहे पिरियोडिकली आप सारे जजेज को हाइट इस फुल फुल कोट फुल जजजजे और जजजजज सब को अवगत कराते रहिए कि कब क्या मौका मिल जाता है बैठे वे कैजुल इसमें फूल कोट में समस्चाह मिल जाता है कि आप नहीं ज आपको हमेशा अपने जज्जिस को अफगत करा के रखना है, उनको अपडेटेड रखना है, आपकी क्या जरुवते हैं और कैसे वो जनुविन है, अब आप ठीक बोल रहे हैं, शेटी कमिशन ने, उसके बाद की भी जज्ज्मेंट्स है सुप्रेम कोट ने, जो सुप्रेम को तो आपको दिखाना होगा कि अपना जो रास्ता है, जो आप सही समझने हैं, जो जिस पर आप एलाई करें, वही बात सही है, उसको मनवाने के लिए भी आपको एक प्रयास करना होगा, प्रॉपर माध्यम से, और मैं रिक्वेश्ट करो ना, औरनेबल जज्जिस में हैं, र लोग रहें, ताकि उसी समय वो जेक्शन जो है, वो क्लिर हो सके है, वहाँ कोई डिपनेटिटिव आपको नहीं रहता है, अब मैं समझ जाओ, क्या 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 हम लोग की छोटी छोटी जो ओवर साइट कहते हैं ना, होने से, अगर हो सकता है, ये तीन मीटिंग में अगर आ जहिएगा, तो वो सब मीटिंग जादे एफेक्टिव रहेंगी, और उटसमें सक्सेस होने का जादे चांसे रहेगा, तो ये रिक्वेस्ट मेरा है, रिष्णा जिने सब, आप कन्वे कर सकते हैं, बाखी-बाखी मेरे बदर जज़ें यहाँ हैं, कि जो स्टेक खोल्टन है और आपकी अगर बात हो रही है, तो बिना आपके तो मतलब ही नहीं रखता है, अगर आपकी बात हो रही है, तो हाई कोर्ट में आपको भी उस मीटिंग में होने ही चाहिए, वहाँ है, जो आदनी सारा चीज जनकारी हो, मैंने बहुत समय ले लिया, और मुझे भी सुनना ह मेरे भी अभी वावत जर्सिस करोल साब से, क्योंकि मैंने बहुत कुछ सीखा इन से, इन्होंने मुझे काफी एंकरेज किया, अदिस्टेशन में मुझे अपना सहयोगी बनाया, बहुत फीरम दिया, और मुझे पर ट्रस्ट किया, थोड़ा बहुत बहुत जो अचीज कर सक तो अब हम भी सुना चाहेंगे कि ये आपको क्या मुझे दर्शन देंगे, जो आपको अपने मंजिल तक जल्दी और आसानी से पहुँचा सके, धन्यवाद, जय है